नमस्कार दोस्तों, क्लास एट मारा स्टेट बॉर्ड मैथेमेटिक्स, चाप्टर नमबर सिक्स, फेक्टर राइजिशन आप अलजेब्रिक एक्सप्रेशन्स चाप्टर शुरू करने से पहले आप सभी को अनुरुद है कि चैनलों को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें और बेल आपकान प्रेस करें जिससे के आपको आने वाले वीडियो के निटिफिकेशन्स मिल जाएं अब, फर्स्ट जो पॉइंट है वो हैmm factors, factorization मतलब क्या है यह समझने से पहले हमें, factors क्या होते हैं, वो समझना जरूरी है संब्सक्ति सम्मने यहाँ पर एक number लिया है 15 तो 15 number जो आएगा वो कोंसे 2 numbers का multiplication करने के बाद आएगा 3 & 5, 3 और 5 का अगर हम multiplication करेंगे तो यहां पर 15 आएगा तो 15 के यहां पर दू फैक्टर्स होगए एक त्री और दूसरा 5 तो यह प्राइम फैक्टराइशन कहलाता है क्योंकि हर एक नंबर जो है फैक्टर वो प्राइम है अब 15 इंटू 1 यह जनरल फैक्टराइशन होगा है 15 इंटू 1 15 और 1 का multiplication 15 आता है तो 15 भी 15 का फैक्टर और 1 भी हम उसे फैक्टर कहेंगे अब देखे एक स्कार प्लस ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए इंटू बी यह जो फर्मला है वो एक्स प्लस ए इंटू एक्स प्लस बी के लिए हमने पिछले चाप्टर में पढ़ा है तो अब यहां प जो राइट हैंड साइड में हमें algebrick expression मिला है उसके यह दो फैक्टर हो गए एक्स प्लस बी और एक्स प्लस ए यह दो फैक्टर इस algebrick expression के हो गए तब यह जो अलजब्रिक expression रहा है उसे हम quadratic trinomial कहते हैं तो अगर quadratic trinomial हमें numbers में दिया गया हो मतलब coefficient a b a b जो है वो यहां पर अगर number हो तो कैसे करना उसके लिए एक method है उसे हम splitting middle term यह method कहते हैं जो कि टेक्स्टोट में इस method का नाम नहीं दिया गया है लेकिन हम एक example से हम यहाँ पर समझेंगी इसको 2x square minus 15x plus 28 अगर इस algebraic expression के हमें factor find करना है तो यह है quadratic trinomial अब देखिए 2x square minus 15x plus 28 इस quadratic trinomial को अगर हम ax square plus bx plus c इससे हम compare करेंगे इन दोनों का comparison करेंगे तो x square का coefficient a और यहाँ पर x square का coefficient 2 तो a की value हो गई यहाँ पर 2 x का coefficient plus b और x का coefficient minus 15 तो b की value हो गई minus 15 और c constant value यहाँ पर constant number है 28 तो यह method क्या है देखिए यहाँ पर x square का coefficient और constant value इन दोनों का हमें लेना है और इनका multiplication करना है a into c तो यहाँ पर होगा a into c और x का जो coefficient है b वो हमें अलग से लेना है तो ऐसे दो numbers हमें find करने हैं जिनका multiplication a c को equal होगा इन दोनों का multiplication a c को equal होगा और ऐसे दो numbers लेके middle term को split करना है तो यहाँ पर हम यही example समझेंगे कैसे करना है c की value है 28 और a की value है 2 28 into 2 अगर हम इन दोनों का multiplication करेंगे तो 28 into 2 यहाँ पर होगा 56 तो हम a into c की जो value है वो हम यहाँ पर लेंगे 56 अब b लेना है x का coefficient minus 15 तो हम यहाँ पर minus 15 लेंगे तो ऐसे दो numbers जिनका multiplication 56 हो और addition या subtraction 15 हो तो 56 जिन दोनों का multiplication आता है ऐसे हम number ले सकते हैं कि suppose 14 into 4 14 को 4 से अगर हम multiply करेंगे तो भी हम यहाँ पर 56 मिलता है लेकिन 14 और 4 की addition 18 आती है हमें 15 चाहिए subtraction 10 आता है हमें 15 चाहिए तो 14 और 4 हमें नहीं लेना है तो फिर हमें क्या लेना है तो दूसरे और दो factors find करने है 56 के जिनका multiplication 56 आता है तो अब अगर हम थोड़ा सोचें तो हम यहाँ पर दो numbers मिल जाते हैं एक 8 और 7 7 8 चा 56 लेकिन अब देखिए इन दोनों की addition या subtraction जो है उसे हमें negative sign होना चाहिए तो अगर हम इन दोनों की addition करते हैं तो 8 minus 7 वो नाता है तो इन दोनों का addition भी नहीं होना चाहिए sorry subtraction नहीं होना चाहिए addition होनी चाहिए तो इन दोनों की addition होने के लिए हमें इन दोनों का sign जो है वो same रखना चाहिए तो हम अगर प्लस प्लस रखता हैं तो addition प्लस नहीं आएगी इसलिए हमें इन दोनों का sign minus रखना होगा तो minus 8 minus 7 minus into minus plus 8 7 जा 56 और minus 8 plus minus 7 minus 8 plus into minus minus होगा minus 8 minus 7 answer मिलेगा हमें minus 15 तो अब दो जो numbers हैं इनको हमें middle term के लिए split करना है तो कैसे करना है दीखे 2x square minus 15 x को हमें लिखना है minus 8 x फिर minus 7 x क्योंकि minus 8 x minus 7 x इन दोनों के addition करिए minus 15 x आएगा और plus 28 तो यहां लिखिए अब हमें इसके बाद factorization जो process है वो start करनी है तो इसके बाद first two numbers और last two numbers इन दोनों के हमें grouping करनी है तो इन में हमें common लेना है common क्या लेना है देखिए जो numbers है इन दो numbers का LCM हमें common लेना है जो greatest number हो उससे इन दोनों को divide होता हो अब 2 और 8 दोनों को 2 सी divide होता है दोनों के भी 2 और greatest number है 2 जिससे इन दोनों को divide होता है अगर यहां पर 4 रहता तो 4 और 8 इन दोनों को 4 से डिवाइड होता तो 4 हम common लेते हैं अब x का square और x इन दोनों में हम x ले सकते हैं जो कि इन दोनों को x से डिवाइड हो सकता है तो हमें 2x common लेना है अब जो भी number हमने common लिया है उससे हमें इन दोनों को divide करना है और divide करने के बाद जो रहेंगे वो हमें bracket में रखने है तो 2x square को अगर हमने 2x से divide किया तो अब क्या रहेगा देखे 2, 2 cancel x और 1, 1 x square का 1x cancel होगा 1x यहां का तो यहां पर numerator में 1x रहेगा वो हमें numerator में x लिखना है अब 8x को हमें 2x से divide करना है तो 8x divide by 2x तो देखे यहां पर हम divide करेंगे 8x divide by 2x तो 1x cancel होगा 2, 4, 8 तो यहां पर होगा 4 अब देखे माइनस से यहां पर plus common लिया है तो plus common लिया तो sign change नहीं होता माइनस को हमें minus से रखना है 2, 4, 8 रहेगा अब अगर third number negative है तो हमेशे यहां पर common लियना है minus common लिया तो sign change होता है minus यहां पर हमने common लिया है तो यह minus का plus हो जाएगा और 7 और 28 इन दो numbers को 7 से divide होता है तो minus 7 हम common लियागे तो इसका sign plus होगा minus 7 minus 7 cancel है यहां पर रहेगा x plus से अगर हमने minus common लिया है तो यहां पर minus रहेगा 7 से 28 को divide करिए 7, 4 जा 28 अब देखें यहां पर दो brackets same आ गए हैं तो x minus 4 यह bracket हमें common लियना है तो x minus 4 x minus 4 हमने अगर common लिया तो यहां पर रहेगा 2x minus 7 अब x minus 4 और 2x minus 7 यह जो हैं वो 2x square minus 15x plus 28 के दो factors आ गए प्रेक्टिसेट 6.1 उसमें factorize यह question है x square plus 9x plus 18 हला कि यह जो प्रेक्टिसेट है वो मैंने पहले है upload मतलब पहले भी upload किया था 6.1 का वीडियो लेकिन उसमें एक question गलत होने के वज़े 24 मिनिट का शायद वो वीडियो था मुझे वो डिलिट करना पड़ा है यहां से यूटूब से तो इसके लिए मैंने यह नया वीडियो 6.1 पे बना के अभी मैं upload करने वाला अगर किसी वीडियो में जो पहले बनाए हुए हैं उनमें मुझे कोई problem नजर आती है तो मैं उनको replace करने वाला हूँ वो भी थोड़े मुझे चेक करने हैं अभी जो नए वीडियो बन रहे हैं मुझे ऐसा लग रहा है कि वो दीरे दीरे और अच्छी तरह से बन रहे हैं पहले थोड़ी speed या कुछ थोड़ी सी दिक्कत मुझे आ रही थी जो कि नया नया जब मैं बना रहा था वीडियो तो लेकिन अब जो हैं वो मुझे लग रहा है कि अच्छे वीडियो बन रहे हैं अब देखिए factorize तो जो हमने अभी method discuss की है उसे ही हमें यहाँ पे दोराना है तो x square का coefficient यहाँ पे कुछ भी नहीं होता तो यह होता है 1 1 into 18 का multiplication है 18 तो हमें दो numbers जिनका multiplication 18 है वो हमें find करना है फिर x का जो coefficient है वो है 9 तो addition या subtraction 9 आने चाहिए और multiplication 18 आना चाहिए तो ऐसे दो numbers हैं देखिए अभी 2 और 9 का multiplication करेंगे तो 9 into 2 18 आता है लेकिन 9 और 2 की न addition 9 आएगी या इनका subtraction 9 आएगा 9 plus 2 11 9 minus 2 7 आता है तो दो numbers और दूसरे डोंड यह 3 into 6 6 into 3 18 और 6 plus 3 9 तो हमें दो numbers मिल गए जिनका multiplication 18 है और addition 9 है 6 3 is 18 तो यहाँ पे जो middle term है उसे हमें split करना है 6 और 3 के form में तो 9 x को हम लिख सकते हैं 6 x plus 3 x तो देखिए इसे लिखना यह x square plus 9 x को लिखे 6 x plus 3 x plus 18 अब जो first two numbers और second two numbers इन में हमें common लेना है तो common कैसे लेना है देखिए x square और यहाँ पे 6 x तो x और x x हम common ले सकते हैं क्योंकि आप एक coefficient number 1 है तो 1 और 6 में कुछ common जरूरत नहीं लेने की तो x square और x इन दोनों को x से divide होता है जो highest factor है इन दोनों का x square को x से अगर हम divide करेंगे तो x square मतलब x into x होता है तो 1 x cancel होगा 1 x यहाँ पे रहेगा plus को plus लिखना है क्योंकि हमने यहाँ पे plus common लिया है तो plus common लेंगे हम तो sign change करने की जरूरत नहीं है तो x हमने common लिया है यहाँ पे 6 रहेगा फिर plus 3 x और plus 18 3 से 18 को divide होता है 3 से 3 को divide होगा तो यहाँ पे plus 3 हमें common लेना है तो plus 3 common लेने के बाद प्लस 3 यहाँ पर cancel होगा यहाँ पर रहेगा X प्लस से प्लस common लिया है तो यहाँ पर प्लस ही रहेगा 3, 6, 18 तो दोनों bracket में यहाँ पर same value आ गई है X प्लस 6 और X प्लस 6 तो हमें common X प्लस 6 यह bracket common लेना है अगर हम यहाँ पर bracket common लेते हैं तो यहां पर रहेगा X प्लस यह bracket common तो यहां पर रहेगा 3 तो X plus 6 और X plus 3 यह दो factor चो है X square plus 9 X plus 18 के आएंगे तो अब next जो questions है वो हम next video में लेंगे इस practice rate के तो पहले 6.1 पे दो एक यह वीडियो बना था अब शायद 12 या 13 minutes के 2 बन जाएंगे जो भी हो आगे बनेगा भी 6.1 का पहले 24 मिनिट का था तो ठीक है थैंक है दोस्तो